Hello friends, I am Rahul and today we shall practice of the another types of the sentence. आज हम दूसरे प्रकार के वाक्यों की हम प्रैक्टिस करेंगे और मेरे पास कुछ मीनिंग है जिनको हम पजेसिव एडजेक्टिव भी बोलते हैं। तो जो पजेसिव एडजेक्टिव क्या होता है, पजेसिव प्रोनाउन क्या होता है, वो मैं आपको जब प्रोनाउन की क्लास होगी तो उसमें आपको क्लियर करूँगा। लेकिन फ़िलहाल I have thought that I should introduce of this types of this sentence. So हम अधिकार सूचक सेंटेंस बनाने की हम कोशिश करेंगे और यह सेंटेंस भी बिल्कुल छह प्रकार के होंगे जिस प्रकार के होते हैं। तो आपको इन सेंटेंस की भी प्रैक्टिस करनी है ताकि आप सेंटेंस बनाने में कोई दिक्कत फील ना करें। आप ये ना सोचें कि यह सेंटेंस कैसे बनेगा, ये, ये To be Verb का सेंटेंस है कि नहीं है। तो that's why I have taken of this two, दो चार छः, सो मैंने छः प्रकार के सेंटेंस जो मीनिंग्स हैं वो मैंने ली है पॉजिटिव के तौर पर, अधिकार सूचक के तौर पर। तो जैसे हम देख सकते हैं my means होता है मेरा या मेरी, our means हमारा, हमारी, your means होता है तुम्हारा या तुम्हारी, his means होता है उसका या उसकी, उसका, और हर मीन्स होता है उसकी, और there means होता है उनका या फिर उनकी हम बोल सकते हैं। Yes, so we have eight meanings. So मैं बता दूं पॉजिटिव कैसे बनाते हैं। तो जैसे मैंने लिखा माय, my means होता है मेरा, तो हम क्या बना सकते हैं जो मेरे पास है, my house, मतलब इसकी मीनिंग क्या निकलेगी, मेरा घर। अब यहाँ आप कुछ भी लगा सकते हैं माय के आगे, my house, my family मेरा परिवार, मेरी ताकत, my strength. तो हम इस प्रकार हम पॉजिटिव का यूज़ हम कर सकते हैं। तो ये तो, लेकिन हम इसके वन स्टेप और आगे बढ़ेंगे, इसकी हम क्वालिटी बताएंगे। जैसे मैंने बोला मेरा घर, तो मेरा घर सुंदर है, मेरा घर सुंदर है, तो हम बोल सकते हैं कि मेरा घर सुंदर है, मतलब पोजीशन इसका क्वालिटी, इसका एडजेक्टिव हम बोल सकते हैं, एडजेक्टिव के तौर हम सेंटेंस बना सकते हैं। तो इस प्रकार हम सेंटेंस बनाएंगे और फिर हम कुछ एक एक सेंटेंस लेंगे, एक एक मीनिंग्स लेंगे और उसकी हम प्रैक्टिस करेंगे कि हम आखिर बोलना कैसे है सेंटेंस बनाकर। तो हम स्टार्ट करते हैं। जैसे सेंटेंस लिया मैंने, मेरा घर सुंदर है। एक बात ज़रूर याद रखना, जब हम पॉजिटिव का यूज़ करें, my house, my car या योर, हमारे, हमारा घर, our house, तो जहाँ पॉजिटिव हो, जहाँ अधिकार सूचक हो, तो वहाँ हमेशा फर्स्ट मतलब सिंगुलर वर्ब का यूज़ होता है। जैसे मैंने लिखा my house, तो my house या home is beautiful. It is very easy sentences. मेरा घर सुंदर है। तो हम इस प्रकार के हम सेंटेंस भी बना, बना सकते हैं। अब हम इसके छह प्रकार बनाएंगे। तो क्या मेरा घर सुंदर नहीं है, क्या बनेगा? My house is not beautiful बना सकते हैं। क्या मेरा घर सुंदर है? Is my house beautiful. बिल्कुल इजी तौर पर हम बना सकते हैं। क्वेश्चन में हो गया। फिर क्या बनेगा? क्या मेरा घर सुंदर नहीं है। ये आएगा क्या मेरा घर सुंदर नहीं है। तो हम ये कैसे बनाएंगे? Is, is my house not beautiful. तो हम बना बिल्कुल इजी तौर पर, बिल्कुल आसानी से बना सकते हैं। अब क्वेश्चन वर्ड के तौर पर हम बना सकते हैं, मेरा घर कितना सुंदर है, मेरा घर, मेरा घर कितना सुंदर है, कितना सुंदर है। तो हम बना सकते हैं मेरा घर कितना सुंदर है। तो मैं एक बात क्लियर करूँ, कितना के लिए हम यूज़ करते हैं how much और how many, how many. तो एक बात क्लियर कर दूं, जो how much होता है वो हम अनकाउंटेबल के साथ यूज़ करते हैं। अनकाउंटेबल जिनको हम गिन नहीं सकते हैं, और जिनको हम गिन सकते हैं उनको, उनके साथ हम मैनी का यूज़ करते हैं। तो हम किसका यूज़ करेंगे? मेरा घर कितना सुंदर है, तो हम तो सर, मतलब घर को गिन तो सकते नहीं है, काउंट तो कर नहीं सकते हैं, तो हम किसका उपयोग करेंगे? How much का उपयोग करेंगे। तो हम बनाएंगे how much is my house beautiful. बिल्कुल इजी है, बिल्कुल आसान है, आप आसानी से बना सकते हैं। इसका इंट्रोगेटिव नेगेटिव बनेगा, मेरा घर कितना सुंदर नहीं है, कितना सुंदर नहीं है। तो क्या बनाएंगे इसके हम, आप बोले मेरे साथ, how much is my house not beautiful. तो हम इस प्रकार से हम छह सेंटेंस बना सकते हैं पॉजिटिव एडजेक्टिव वाले, जिसको हम बोल सकते हैं। तो इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि हमें ऐसे सेंटेंस बनाना सीखने हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे। मैं, मैं रिपीट करता हूँ कैसा, मेरा घर सुंदर है, my house is beautiful. मेरा घर सुंदर नहीं है, my house is not beautiful. क्या मेरा घर सुंदर है, is my house beautiful. क्या मेरा घर सुंदर नहीं है, is my house not beautiful. मेरा घर कितना सुंदर है, how much is my house beautiful. मेरा घर कितना सुंदर नहीं है, how much is my house not beautiful. तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि हमें सेंटेंस कैसे बनाने हैं। अब जो आपके पास जो इतने, इतने सारे our, your, his और हर है, तो हम उन, उनका एक सेंटेंस लेंगे, उसके छः बनाएंगे और हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे ताकि हम ट्रांसलेशन अच्छे से सीख सकें। तो हम सेकंड वाले लेंगे, हमारी स्कूल सुंदर है। कैसे बनेगी, our school is beautiful. हमारी स्कूल सुंदर नहीं है, our school is not beautiful. मेरे साथ बोलना, क्या हमारी स्कूल सुंदर है, is our school beautiful. क्या हमारी स्कूल सुंदर नहीं है, is our school not beautiful. हमारी स्कूल कब से सुंदर है, कब से के लिए हम फ्रॉम when का यूज़ करते हैं, from when is our school beautiful. हमारी स्कूल कब से सुंदर नहीं है, from when is our school not beautiful. तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि हमें सेंटेंस की प्रैक्टिस कैसी करनी है, सेंटेंस बनाने कैसे इस प्रकार के sentence. So that's why I have given demo for you. तो आप लोग समझ गए होंगे। तो जो योर है, हिज है, हर है, इसकी प्रैक्टिस आपको खुद करनी है। आपको सेंटेंस बनाने हैं कॉपी पर, उसको फिर उसकी रिकॉर्डिंग करनी है और आपको ग्रुप में सेंड करना है। ग्रुप का नाम है ECLE everybody can learn English. और अभी तक आपने ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा चैनल के, आप ग्रुप को जाना, लिंक पर क्लिक करना, डायरेक्ट आपका जो ज्वाइन का बटन आएगा उस पर क्लिक करना, आप ग्रुप में ऐड हो जाओगे। आप ग्रुप में फ़ोटो भेज सकते हो, वीडियो भेज सकते हो, रिकॉर्डिंग भेज सकते हो। आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं अंग्रेजी सीखने के, प्रैक्टिस करने के, सेंटेंस बनाने के, बहुत सारे आपके पास ऑप्शन हैं। बस डिज़ायर है, अगर आपके पास डिज़ायर है, आप विलनेस है वो आपकी स्ट्रॉन्ग है, तो आप अंग्रेजी ज़रूर सीखोगे। आपको अंग्रेजी बोलने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है। तो मैं यही कह सकता हूँ, मैं अपना हंड्रेड परसेंट इस पर दे रहा हूँ, आपकी स्टडी पर दे रहा हूँ कि आपको अच्छे से अच्छा मैं गाइड कर सकूँ, ताकि आप अच्छी अंग्रेजी बोल सके within the six month. So that's why I have made this course for you, only for you. So मैं कह सकता हूँ कि आप अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करोगे, उसके सेंटेंस बनाओगे और रिकॉर्डिंग सेंड करोगे ग्रुप में। सो, आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। उससे पहले मैं एक इन्फॉर्मेशन दे दूं, आपकी वीडियो जो आएगी वीक में सिर्फ पाँच दिन आएगी, दो दिन की मैं छुट्टी लूँगा क्योंकि बहुत सारे काम रहते हैं पर्सनल, तो उसको भी ख़त्म करना पड़ता है और उसको भी पूरा करना पड़ता है। So that's why I have thought that your class will be in the five days in the week. So I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो हम मिलेंगे मंडे को, मंडे को हम अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करेंगे। मंडे को हम पढ़ेंगे टू बी पास्ट, जो कि इसी का पास्ट फॉर्म है, मतलब भूतकाल है। उसके बाद हम फ्यूचर पढ़ेंगे। और एक बात और मैं बता, बता दूं कि अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और आप यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरा अनुरोध है कि आप जो तीन चार वीडियो हो चुकी हैं, जिनमें से introduction video is the most important for you, because introduction video में आपको गाइड किया गया है कि आपको कैसे प्रैक्टिस करनी है, कैसे सेंटेंस बनाए, और everything I have told you in the video. So आप इंट्रोडक्शन वीडियो ज़रूर देखें और जो क्लास आपकी छूट गई उसको आप फुलफिल कीजिए, ताकि आप मंडे से, आपको दो दिन का टाइम है, ताकि आप मंडे से मेरे, मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकें, मेरे साथ सेंटेंस बना सकें। सो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.